Hello guys, welcome to 3Colonist channel. मुझसे कई बार लोग कमेंट में पूछ चुके हैं कि सर अगर हमें गेम डिज़ाइनिंग की, गेम डेवलपमेंट की में टेक्निकल में घुसना है, लाइक हमें प्रोग्रामिंग करनी है, तो उसके लिए हम कैसे शुरुआत करें या कैसे बेटर होगा या india में हम कहाँ से कैसे ट्रेन करें। तो आज की वीडियो उन्हीं सब लोगों के लिए है जो जानना चाहते हैं कि एज ए टेक्निकल आर्टिस्ट आप किसी स्टूडियो में, किसी कंसोल इंडस्ट्री के अंदर या किसी भी गेम प्रोफाइल के अंदर किस प्रकार अपने आप को पुट कर सकते हैं। Like what points you have to keep in mind before entering into a as a game programmer और a technical artist. Now the thing is that कि अगर मैं india की बात करूँ, first of all just I am talk I just I want to talk about India only. India में जितने स्टूडियोज़ हैं right now they are not in the development part. वो कोई डेवलपिंग स्टूडियो नहीं है, लाइक डेवलपिंग हाउस नहीं है। They are mostly focused on the outsourcing. So वो यूएस के, यूके के या फिर आपके स्वीडन के, जर्मनी के, मोस्टली न्यूजीलैंड के, इन्हीं स्टूडियोज़ के एक तरह से फ्रेंचाइजी हैं और उन्हीं के लिए काम करते हैं। तो जितने स्टूडियोज़ हैं, जैसे अगर मैं बात कुछ नेम लेके करता भी हूँ, जैसे लाइक रॉक स्टार है, यूबीसॉफ्ट है, आपका सूमो है, तो इनके अंदर डेवलपिंग का पार्ट वो नहीं होता जिस चीज़ को आप सोचते हैं। लाइक जैसे कि एक गेम बनने में मॉकैप भी होती है, मोशन कैप्चर होता है, परफॉर्मेंस कैप्चर, जिसमें एक, एक कैरेक्टर रिगिंग, मतलब आप, मैं आपको भी ज़्यादा डीपली नहीं बताऊंगा, हो सकता है चीज़ें समझ में ना आए, लेकिन बेसिक ओवरव्यू में जब कैरेक्टर आपको दिखता है गेम में वो काम कर रहा है, उसका हाथ पैर चल रहे हैं, गन चल रही है, तो वो जो होता है वो कैसे होता है, ये स्टोरी लाइन में जब वो ट्रीट करते हैं तो उसको कैसे करते हैं, वो सब चीज़ें india में अभी नहीं होती हैं। इवन india में किसी स्टूडियो का वॉल्यूम भी नहीं है। वॉल्यूम होता है जहाँ पे शूटिंग होती है प्रॉपर एक्टर्स की। फ्यूचर में बिल्ड होगा, उसमें तो कोई शक वाली बात नहीं है, but right now India is not able to do the development part. So most of the studios right now are working on the outsourcing department, like they are outsourcing the art section, designing part और the technical part. So game programmer की बात करें तो अगर आपको game programming में जाना है तो आप as a first technical artist enter करें किसी स्टूडियो के अंदर, और टेक्निकल आर्टिस्ट बनने के बाद सपोज़ आपने यूबीसॉफ्ट ज्वाइन कर लिया है, आप यूबीसॉफ्ट में काम कर रहे हैं, असैसिन पे काम कर रहे हैं, आप एक अच्छे टेक्निकल आर्टिस्ट हैं, लीड टेक्निकल आर्टिस्ट बन गए, टेक्निकल डायरेक्टर तक पहुंच गए, आपको बहुत हाईली स्किल्स हैं, तो आप यूबीसॉफ्ट में ही इन हाउस जाके आप जा सकते हैं दूसरी लाइक मॉन्ट्रियल या कनाडा वगैरह, जो मॉन्ट्रियल में मैं या जो जितने यूबीसॉफ्ट के स्टूडियोज़ हैं वर्ल्ड वाइड जहाँ पे मेन डेवलपमेंट का पार्ट होता है, आप किसी को ज्वाइन कर सकते हैं इंटरनली, या फिर आप अप्लाई भी कर सकते हैं किसी स्टूडियो में। तो ये तो आपका game programming करने का है। लेकिन हाँ, आप टेक्निकल आर्टिस्ट आज शुरुआत करेंगे तो फ्यूचर की अगर बात करूँ मैं तो definitely India will have a scope of the technical game programmer. Even two D gaming के अंदर they have the game programmer, Unity game developer and all. But for the console, if you're asking about me the console, then right now, but you will, if you start focusing from now onwards, maybe from next year in 2021, you will have chances, you will have great opportunities to work with as a game programmer. So it's the better time to start. That's great. अब बात करते हैं how to be technical artist, कैसे बनते हैं।
और लैंग्वेज क्या, मेरे से पूछा था कि भैया लैंग्वेज कौन कौन सी को पकड़ के रखें, which are the best languages right now for the industry, just for the game section. So उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ, दो लैंग्वेजेस समय मस्ट हैं, अगर आप करना चाहते हैं तो 90% आप कवरेज कर लेंगे गेम सेक्शन को। One is Python, second is C plus plus. आप Python को और सी प्लस प्लस को होल्ड पर रखें, उन पर अच्छी पकड़ बना के रखें, आप टेक्निकल आर्टिस्ट बड़े प्यार से किसी स्टूडियो के अंदर एंटर कर जाएंगे। फर्स्ट थिंग। सेकंड, Python की और सी प्लस प्लस की ज़रूरत क्या है उसका बता देता हूँ। unreal engine जो कि इस समय 80-85% स्टूडियोज़ जिस पे काम कर रहे हैं, और वैसे भी अनरियल ने जो अभी 2021 में जितना हाईली पॉलिश्ड unreal engine दिया है, जिसमें उन्होंने नाइट टेक्नोलॉजी का यूज़ किया है प्लस, और जो आपका रियलिस्टिक बाउंसिंग ऑफ लाइट है वो सब जो इम्प्लीमेंटेशन की है उन्होंने, जो अपनी फिजिक्स में चेंज किया है क्या उस फिजिक्स में, प्लस उन्होंने जितना भी मतलब फिजिकल काम किया है, मैं टर्म्स यूज़ नहीं करता, maybe that give gives that is going to give you confusion, but जितना भी उन्होंने animation पार्ट में, ऑडियो सेक्शन में और अपना lighting सेक्शन में और साथ में मैश इंपोर्टिंग में जितना काम किया है, वो 2021 में Unreal will become a very very like बहुत मेजोरिटी के स्टूडियोज़ काम करने वाले हैं, will be the best and the one of the best game engine. So आप उस पर काम कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप और साइट पे जाएँ, डाउनलोड करें, प्रैक्टिस करना शुरू कर दें। अनरियल की क्लासेस भी हम देंगे, हम हालांकि अपने सेशंस में जो हमारे प्राइवेट सेशंस होते हैं उनमें हम अनरियल की क्लासेस देते हैं डिटेल्ड में, डीपली, जिससे कि अगर आप इंडी गेम डेवलपर या अपना इन हाउस गेम डेवलप करना चाहते हैं, वो टू डी हो या 3d हो या जैसे आके पबजी का काइंड का हो सी एस का, तो आप उसमें बना सकें, अपनी टीम क्रिएट कर सकें। उसके बाद करते हैं वो अनरियल होता है सी प्लस प्लस पे, तो अगर आपका सी प्लस प्लस अच्छा है तो आप अनरियल को बड़े प्यार से होल्ड कर सकते हैं। एक इंजन लम्बर यार्ड है अमेजोन का, एंड I hope so वो लैंग्वेज यूज़ करता है लुआ। मैं 99% श्योर हूँ लुआ है उसकी, थोड़ा सा गूगल कर लेना, I think लुआ यूज़ करता है वो। हाँ, तो और रही बात Unreal is the dominant, so C plus plus. और Python की बात करें, Python मैंने इसलिए कहा है कि अगर आप जितने भी आपके इस समय सॉफ्टवेयर्स हैं, जैसे मैंने आपके सामने मैक्स खोला हुआ है इस समय, तो मैक्स के अंदर लें तो मैक्स के अंदर भी आप Python में स्क्रिप्ट कर सकते हैं, स्क्रिप्टिंग। तो मैक्स के अंदर जितना भी रिपोर्ट में आपको काम करना है you I Python में कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ आपके सामने माया की, मैंने माया ओपन कर दिया तो माया भी Python बेस्ड है। माया में डॉट मेल स्क्रिप्टिंग पहले होती थी, Python भी इनबिल्ट कर दिया, सेम फंडा और मैक्स में किया, मैक्स स्क्रिप्ट उनकी अपनी थी, Python कर दिया इंक्लूड साथ में, क्योंकि Python बड़ी कॉमन लैंग्वेज हो गई है। उसके साथ अगर स्टूडियोज़ में फ्यूचर में जो हम जानने वाले हैं कि ब्लेंडर भी स्टूडियोज़ के अंदर आएगा और ब्लेंडर बहुत काफ़ी अच्छे से तेज़ी से बढ़ भी रहा है, तो भी आपको टेंशन की बात नहीं, क्योंकि ब्लेंडर भी आपका, अगर मैं टेम्पलेट दिखाऊँ तो Python पे यूज़ काम करता है, तो उसकी भी स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज Python ही है। तो आपके तीनों सॉफ्टवेयर, लाइक आपका मैं ब्लेंडर की बात करूँ, ब्लेंडर भी आपका कवर हो गया Python सीखने से, कि आप ब्लेंडर के अंदर पूरा यूआई, तो आप टेक्निकल आर्टिस्ट अगर बनना चाहते हैं तो आप किसी भी स्टूडियो के अंदर india में जितना भी गेम कंसोल पे काम हो रहा है, कोई सा भी स्टूडियोज़ है, A to Z, whatever studios you want to just name it, तो आप मैक्स और माया और ब्लेंडर के अलावा कुछ यूज़ नहीं करने वाले हो, यही तीन सॉफ्टवेयर रहने वाले हैं और तीनों के तीनों आप कवर कर लोगे, तो उससे बड़ी बेहतरीन क्या है Python. And second C plus plus, जितने भी सॉफ्टवेयर्स का बैक एंड वर्क है, लाइक जब फर्स्ट टाइम ये बिल्ड होते हैं, इनकी जो स्टार्टिंग लैंग्वेजेस हैं, मैं बहुत शॉर्ट में बात करूँगा, ज़्यादा कंप्यूटर टर्म को यूज़ नहीं करूँगा, because I know people who are watching this video are mostly freshers और just intermediate level, they are not advance. So मैं उनके जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग समझ में आए उसके लिए बात करूँगा। सो आप सी प्लस प्लस जितना भी इस, इस समय सॉफ्टवेयर्स हैं इंडस्ट्री के अंदर यूज़ हो रहे हैं, उनका बेस जो है सी प्लस प्लस ही है, तो आपका वो भी क्लियर। अगर आपने दोनों लैंग्वेज पे होल्ड बना लिया अपना, then you, you will become a technical artist very soon. छः महीने के एफर्ट में, लाइक विद इन सिक्स मंथ्स। मैं ये बताऊंगा कि आपको प्रोसीजर कैसे फॉलो करना है। Within six months you will be a technical artist, then you can jump into the lead technical artist and directors and all, and just you can move to the other country, और just when you will get the opportunities in India in future as a game programmer, you will be a game programmer, और you will start your own studio because you know all that stuff. So you could start your own studio, you will be a technical director and you can just hire the 3D artist team and working, just start working on a game and कर दो लॉन्च उसको। You will get the publisher too in the G D Cs and all. So ये तो आपका पूरा पाइपलाइन थी, एक आप एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। सेकंड थिंग अगर बात करें गाइस, इस समय जैसे लॉकडाउन की सिचुएशन है and the situation getting critical day by day, and even if, uh, you will see the around the world like US and every single country who are developed country, they are also getting affected by this lockdown and their economy is also getting affected by the corona. But if you will notice that only the game industry, like the IT industry, IT में भी गेम पार्ट, गेम सेक्शन, ये अभी भी अपना होल्ड बनाए हुए है। अभी तक मुझे नहीं लगता, जितना मैंने स्टूडियोज़ में जानता हूँ, किसी भी सैलरी को कोई डिडक्शन हो रहा है। इवन काम ज़्यादा हो गया है because people are playing games and they want to launch the games as soon as possible, because so people get their hands on as, as early as possible, because people are free right now most of the time. So और तो इसलिए गेम्स की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, हायरिंग बहुत हो रही है, वर्क फ्रॉम होम बहुत हो रहा है। इवन बड़े बड़े स्टूडियोज़ हायर कर रहे हैं आर्टिस्ट को जो वर्क फ्रॉम होम ही कर सकें। और मतलब ये industry right now I would say सबसे सेफेस्ट इंडस्ट्री है इस कंडीशन में भी। मैं पहले बता चुका हूँ कि सबसे बेस्ट इंडस्ट्री अगर मैं समझता हूँ तो गेम इंडस्ट्री इस टाइम पे है। प्रोडक्शन भी इस समय काफ़ी अफेक्टेड हो गया है क्योंकि प्रोडक्शन में सारा काम क्या होता है, शूटिंग्स वगैरह भी होती है, तो वो कोरोना की वजह से अफेक्ट हुई हैं। लेकिन गेम सेक्शन क्या है कि अगर आप फ्रीलांसर भी हैं, आपके पास कंप्यूटर होना चाहिए, आप लाइफ लॉन्ग काम कर सकते हैं। अगर इंटरनेट है तो आपकी बल्ले बल्ले है, आप कभी भी सिचुएशन में भूखे नहीं मर सकते। अगर आपके पास इंटरनेट है और एक कंप्यूटर है, you can work in the game industry, जितना चाहे उतना लंबा काम करो। सो सेफ इंडस्ट्री है और जो लोग इसमें कोर्स करना चाहते हैं, इस समय अपना प्लान कर रहे हैं, राइट टाइम टू हिट कर लो। छः महीने के अंदर आप सीख जाओगे। इंडस्ट्री में बहुत हायरिंग आने वाली है फ्यूचर में। ये सिचुएशन अभी कई साल लेगी धीरे धीरे कवर अप होने में, तो आप बेफिक्र होकर इसमें शुरू करो। और वैसे भी नाउ ये तो प्रूव हो गया this is the best industry. अब बात करते हैं अगर हम मैक्स इसकी आपकी लैंग्वेज की, तो मैं आज थोड़ा सा आपको Python की स्टार्टिंग भी करा दूंगा, थोड़ा सा लैंग्वेज दिखाने के लिए कि कैसे कर सकते हैं Python में हम कोड, बहुत बेसिक से कोड्स। और मैं ये जो Python की सीरीज़ बनाने जा रहा हूँ इस समय पे, ये टेक्निकल सीरीज़ होगी जिसमें कि मैं coding सिखाऊंगा आप लोगों को, लेकिन ये बहुत ही बेसिक से स्टार्ट करूँगा और ख़ासकर मैं कंप्यूटर बेस्ड टर्म्स यूज़ नहीं करूँगा जिससे कि आपको कॉम्प्लिकेशन ना हो। आप स्टेप बाय स्टेप सीखें। और एक बंदा जिसने जस्ट टेंथ पास आउट है या ट्वेल्थ कर रखी है और उसका बैकग्राउंड साइंस भी नहीं है, मैं उस लेवल पे coding सिखानी शुरू करूँगा उसको कि उसकी बेसिक नॉलेज फिर भी स्ट्रॉन्ग हो जाए। क्यों? क्योंकि अगर आप एक अच्छे डिज़ाइनर हैं और अगर आपकी बेसिक नॉलेज बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है टेक्निकल की, तो आपको कंपनी ज़्यादा जल्दी हायर करती है एज ए जस्ट डिज़ाइनर रहने के मुकाबले, क्योंकि आप अपनी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। और जैसे कि वर्क फ्रॉम होम की सिचुएशन हो गई है तो कुछ कंपनी चाहती है कि हमारा बंदा टेक्निकल भी थोड़ा स्ट्रॉन्ग हो, इतना तो स्ट्रॉन्ग हो कि अपने सिस्टम्स के जितने क्वेरीज हैं या अपने सिस्टम में जो भी उसको आ, कुछ होने वाला है, कुछ भी फेस करने वाला issues, he can solve them by it, by him, just by by using his own power, कि किसी की सपोर्ट के बिना कर ले। तो इतना आप हो जाएंगे, टेक्निकल आर्टिस्ट की जर्नी भी यहाँ से शुरू हो जाती है। सो फ्यूचर में कंपनीज टेक्निकल होती जा रही हैं, सो they are requiring हमारे गेम डिज़ाइनर्स थोड़े टेक्निकल भी हों। That's why we started this series. And even ये सीरीज़ होगी, मैं आपको पहले बता दूं, ये बहुत डिटेल्ड में नहीं होगी, एडवांस लेवल पे नहीं होगी, because advance level की चीज़ें हम सेशंस में अपने जो पर्सनल सेशंस होते हैं उसमें देते हैं। लेकिन ये आपको बेसिक नॉलेज ज़रूर दे देगी। अगर आपको ये चीज़ अच्छी लगे तो आप एडवांस लेवल के सेशन ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि हमारे ऑनलाइन चलते हैं और बैचेस चलते हैं, और प्लस बहुत ही रीजनेबल कॉस्टिंग पे, बहुत ही रीजनेबल, मतलब आप एक्सपेक्ट भी नहीं करेंगे कितनी फ़ी होगी, लेकिन हम वो फ़ी भी डिस्क्लोज तभी करते हैं जब आप में ऑनलाइन सेशन में आके हमसे बात करते हैं या हमसे व्हाट्सएप वगैरह पे डिस्कस करते हैं। That's very reasonable. और ऑनलाइन सेशन का मैं एक बार आइडिया दे दूँ आपको, उसमें होता क्या है क्या है ऑनलाइन सेशन के अंदर। हमारा जो डेवलपमेंट का कोर्स है उसमें बेसिक्स एडवांस करा रहे हैं इस समय पे, क्योंकि इस समय सारे इंस्टीट्यूशन भी बंद है तो बच्चे पढ़ नहीं पा रहे हैं और टीचर्स जितने भी इंस्टीट्यूशन से क्लासेस ले भी रहे हैं that is not the top notch classes. So हमारा बेसिक टू एडवांस है जो कि छः से आठ महीने का कोर्स है, जिसमें आप बिल्कुल जब आप कंप्यूटर में कुछ नहीं जानते, बस आपको सिर्फ कंप्यूटर चलाना आता है, आपको कुछ नहीं पता गेम डिज़ाइनिंग के बारे में, आपकी क्लासेस चलती हैं पाँच से छः दिन वीक में, पूरे प्रॉपर क्लासेस जैसे आपके इंस्टीट्यूट में होती है वो डेढ़ दो ढाई घंटे क्लासेस पर डे के हिसाब से पाँच से छः दिन वीक में। और ऐसे इसी तरह आपका ये आठ महीने के आसपास तक कोर्स चलता है, जिसमें आप बेसिक से एडवांस लेवल की सीख जाते हैं और आप किसी भी कंपनी में अप्लाई करने के लिए केपेबल हैं। और उसमें भी जब आपके टेस्ट वगैरह आते हैं, इंटरव्यूज़ वगैरह आते हैं, उसमें सब हम आपकी हेल्प करते हैं। और बैचेस बहुत छोटे छोटे बनाते हैं, ज़्यादा बड़े बैच नहीं रखते हैं। इंटरमीडिएट सेक्शन में क्या है कि अगर आप एक इंटरमीडिएट लेवल पे हैं, सपोज आप किसी इंस्टीट्यूट से इस टाइम पढ़ाई कर रहे हैं और आप एक भी, आप एक भी इंटरमीडिएट लेवल पे आ चुके हैं कि आपको पता तो है, you know lot of stuff but you don't know like how to be into a game company, उसके बाद नहीं पता, right. And in this situation जब लॉकडाउन की सिचुएशन है तो आपको समझ नहीं आ रहा कि कैसे कैसे करें कैसे नहीं करें। सो इन लोगों के लिए चार से छः महीने का कि आपको हम within four to six months we will get you trained according to console industry कि अगर वो आपको हायर करें और वो आपके अंदर ये कैपेबिलिटीज़ देखना चाहे कि ये बंदा क्या वर्क फ्रॉम होम कर सकता है, कि अगर एक लॉकडाउन की कंडीशन आगे बढ़ती है या फ्यूचर में भी कभी इस तरह की कोई चीज़ आती है तो क्या this artist is capable to work from home, so we will train you like that कि आप टेक्निकली भी उतने ट्रेंड हो और आर्टिस्टिकली भी हो।
फ़ी स्ट्रक्चर इनके भी बहुत रीजनेबल है, you can not even imagine कि अगर आप सोचेंगे ना तो आपके गेस से कम ही फ़ी मिली स्ट्रक्चर मिलेगा, लेकिन we will discuss the fee structure in WhatsApp. और एक है आपका third, that is for pro people. Like suppose आप किसी गेम इंडस्ट्री के अंदर किसी गेम स्टूडियो में काम कर रहे हैं और आप भी वहाँ पे जूनियर गेम आर्टिस्ट या गेम आर्टिस्ट के रैंक पे हैं और आपका कोई सॉफ्टवेयर वीक है, लाइक सपोज आपने एज एन आर्टिस्ट ज्वाइन किया था और आपका डिज़ाइनर नहीं आता, आपको टेक्निकल नोट्स पे काम करना नहीं आता, या आपको जी ब्रश की कैरेक्टर की बहुत एनाटमीज की नॉलेज नहीं है, आप जी ब्रश में काम जानते हैं, you know the brushes, you know the work flow, you know the U I, you know how to sculpt and all, you know the brushes, how to use them, but you don't know how to observe the things and how to make it more perfect. You don't know how to make a character realistically, you don't know how to paint on the skin, वो डिटेल की चीज़ें नहीं पता, you don't know how to bake a maps to like different different maps हैं, मैं उनकी डिटेल बात नहीं करूँगा अभी, लेकिन डिफरेंट मैप्स हैं कि उनकी क्वालिटी को कैसे इन्हांस कर सकते हैं हम। So that is only for pro people कि वो अपने आप को लीड आर्टिस्ट या लीड सीनियर लीड आर्टिस्ट के लेवल तक लेके जाना चाहते हैं, ये उनके लिए जो सिर्फ एक से दो महीने का है। इसका फीस स्ट्रक्चर भी बहुत बहुत ज़्यादा रीजनेबल है, लेकिन ये डेडिकेटेड होगा सिंगल सॉफ्टवेयर के लिए। तो आपको जो इस दो महीने क्लास मिलेगी जस्ट वो आपकी उसी सिंगल सॉफ्टवेयर पर टारगेटेड होगी, जिसमें उसको ए से लेकर जी तक पूरा कवर किया जाएगा, जितना भी अभी ऑनलाइन भी अवेलेबल नहीं है किसी भी ट्यूट्स में। ये आपके सॉफ्टवेयर्स हैं जो कवर होते हैं, Maya, Max, Blender, ZBrush, Painter, Designer, Marvelous Designer, ये तो आपके मेन सॉफ्टवेयर्स हैं जो होते हैं। इसके बाद इंजन्स में अनरियल एंड लम्बरयार्ड, लैंग्वेज में Python and C plus plus, और मिसलेनियस में Alchemist, Rizom and Rizom and Marmoset, Keyshot and Handplane. और इसके अलग भी कुछ जैसे स्पेशल में मैंने लिखा है कि इसके अंदर कुछ प्लगइन्स हैं, स्क्रिप्ट्स हैं, knowledge of important websites and techniques हैं कि कौन से स्टडी के पॉइंट्स हैं, कौन से वेबसाइट्स हैं, कहाँ से आप कुछ पेड डेटा ले सकते हैं, जहाँ पे बहुत बड़े बड़े आर्टिस्ट बैठे हैं, कहाँ से नॉलेज शेयर होती है, लिंक्स कैसे बनते हैं, कंपनी में कैसे हायर होते हैं, कंपनी की प्लानिंग कैसे करनी पड़ती है, रेज्यूमेज कैसे रेडी होंगे, और ए बी सी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है जो मैं अभी बिल्कुल भी डिस्क्लोज नहीं करूँगा because that is for our session students only, जो हमारे पर्सनल स्टूडेंट्स हैं उन्हीं के लिए है। तो वो स्पेशल चीज़ सारी उन्हीं के लिए है, इसलिए भी इसमें मैंने कुछ करके आई आई डॉट ई डाल के छोड़ दिया कि such kind of thing, but it's very very उन लोगों के लिए है। ये फ़ोन नंबर, व्हाट्सएप नंबर है कॉन्टैक्ट के लिए। अगर आप चाहते हैं, अगर आपको लगे कि हम उस लेवल पे आपको उस ट्रेन कर सकते हैं और आपको हमारे पुराने वीडियोस पसंद आए हो या हमारी आज की वीडियो काफ़ी पसंद आई है, तो आप इस कॉन्टैक्ट पे फ़ोन करके एटलीस्ट जान सकते हैं कि फ़ीस स्ट्रक्चर क्या हो क्या नहीं हो। Even demo session free of cost है, आप डेमो सेशन जब चाहें आप पिंग करके हम आपको बैच में डाल देंगे डेमो में, आप डेमो ले सकते हैं और आपको जो पूछना है वहाँ पूछ सकते हैं। तो ये चीज़ें हैं। And we started this course, ये हम जितने लोगों ने स्टार्ट किया है, we are the professional of this industry, और तकरीबन 11 से लेके 15 साल के बीच का एक्सपीरियंस है इस कंसोल इंडस्ट्री का, और इस समय भी करंटली हम इंडस्ट्री से हैं और काम करते हैं। लेकिन आपके लिए जो टाइम निकाला जाएगा वो अपने स्टूडियो के टाइम से अलग होगा, लेकिन हम आपको अलग टाइम निकाल के डेडिकेटेड होकर पढ़ाएंगे, because we want you to make a game developer, जिससे कि कल को india में डेवलपमेंट का पार्ट हो और लोग उस लेवल पे आएँ।
और अभी क्योंकि लॉकडाउन में इंस्टीट्यूशन तो सितंबर तक बंद ही है, जितने लोग इस समय इंस्टीट्यूशन में पढ़ रहे थे वो ब्लॉक हो गए हैं और क्लासेस तो वैसे भी उनकी किसी उस पर्पज़ से नहीं होती कि आप एक अच्छी इंडस्ट्री को ज्वाइन कर सकें। So we decided to start for you guys if you like it you can come up to us and अब बात करते हैं अपने आज की सीरीज़ की Python की, जिसमें मैं क्योंकि वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो चुकी है that's why just I will take a little time to explain you what is Python Python language क्या है और Python में कैसे करते हैं। Let me take the Maya for that Maya Max कोई भी यूज़ कर लो सेम है Python में, मैं दो, दोनों में दिखा दूंगा। तो लेट मैं इसको डिलीट करता हूँ ऐसे ही शॉर्ट लेने के लिए। इसमें डॉट मेल स्क्रिप्ट माया यूज़ करता ही था but this is Python Python is just for basics basics नहीं मतलब Python is scripting language they are using for coding language भी है। और Python की एक और खूबी आपको बता दूँ, आप Python स्ट्रॉन्ग करके क्या बनेंगे। In future game industry is developing and right now also अगर आपने एनवीडिया की कॉन्फ्रेंस देखी है जो रिसेंटली हुई है I think name G T C G T C twenty twenty keynote जो कि अभी तीन दिन पहले हुई है फोर्टीन में एंड थर्टीन में एंड फिफ्टीन में I think तीन दिन थी। तो एनवीडिया की थी जिसमें उन्होंने कोरोना के ऊपर अपने सिस्टम्स के बारे में और जो भी उन्होंने ऑमनीवर्स लाइक लॉन्चिंग और जो अब फ्यूचर के लिए आर टी एक्स और मार्बल्स शेडर्स जो वगैरह काम किया है अपने जी पी यू को और इंटीग्रेटेड करने के लिए और जो उन्होंने नई कंपनीज़ को मर्ज किया, पूरा की नोट था। उसके बारे में एक वीडियो बनाऊंगा आपके लिए कि क्या क्या एनवीडिया ने किया, क्योंकि बहुत बड़ा सेशन था वो, तो घंटों का सेशन है, कई घंटों का, लेकिन मैं शॉर्ट में दस पंद्रह मिनट में आपको उसका बेसिक ओवरव्यू दे दूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो मैं आपको बता दूँ फ्यूचर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डीप लर्निंग काफ़ी ग्रो कर रही है। जितना भी एप्लीकेशन पे, डिज़ाइनिंग पे, सॉफ्टवेयर पे काम हो रहा है, that is mostly based on artificial intelligence to make the work fast, काम जल्दी हो, परफेक्शन के साथ हो और कम मैन पावर के साथ हो। And Python is the key language for artificial intelligence. So आपके लिए सबसे बड़ी चीज़ है कि Python की लैंग्वेज है एआई की, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की। तो अगर जब गेम इंडस्ट्री एआई में जंप कर रहेगी, मे बी ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक जंप कर जाएगी, तब आपको वो लैंग्वेज बहुत ही सपोर्टिव रहेगी इंडस्ट्री में अपना एक अच्छा मुकाम, एक अच्छी सैलरी और एक अच्छे लेवल पे आने के लिए। सो that's why Python में आज बात करते हैं। सिंपल मैं आ, वही पहले बताया था, कंप्यूटर साइंटिस्ट हम ज़्यादा यूज़ नहीं करूँगा, बट एक बेसिक्स के लिए जैसे आज स्ट्रिंग्स एक बेसिक बात करते हैं। जैसे आज मैं जस्ट एक प्रिंट प्रिंट कमांड ही दिखाता हूँ, उससे ऊपर कुछ नहीं। नेक्स्ट सेशन में उसके बाद काम करेंगे हम। जैसे कि सबसे पहले बंदे क्या वही अपना नाम लिखना चाहते हैं कि जब Python में या किसी भी प्रोग्राम में काम करते हैं हमारे लिए ईजी बन जाए, तो वो सिंपल सा क्या है कि एक प्रिंट कमांड टाइप करना चाहते हैं। और सिंपल Python के अंदर भी एक प्रिंट कमांड को बहुत ईजी है लिखना, जस्ट प्रिंट टाइप करना है और प्रिंट के अंदर आप जो भी आपको नाम लिखना है, जैसे मैंने हेलो ये टाइप कर देगा, बस आपको इसको इन्वर्टेड कोमास के अंदर रखना है। आपका बस ये बेसिक इसका है कि आपका इन्वर्टेड कोमास के अंदर होना चाहिए, क्योंकि ये एक स्ट्रिंग है। स्ट्रिंग मतलब जब भी कोई नाम होगा किसी तरह का, कोई भी वर्ड होगा जिसमें आपका अल्फ़ाबेट्स यूज़ है, that is known as strings.
सो अगर मैंने इसको प्रिंट किया, जैसे मैंने प्रेस एंटर कर दिया तो इसने हेलो प्रिंट कर दिया, तो यानी कि ये प्रोग्राम एक्टिवेटेड हो गया, इसने अपना काम कर दिया। तो स्ट्रिंग्स आर, स्ट्रिंग्स को आप किसी भी डेटा में सेव कर सकते हैं। जैसे सपोज़ एक मैंने वर्ड लिया, जस्ट एक सिंपल ए यूज़ किया, या मैंने दा ए भी यूज़ कर लिया, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी, क्योंकि ये आपके अपने लिए ना याद करने के लिए, आप बी लो, सी लो, डी लो, कुछ भी लो, ए टू जेड। ये बहुत लॉन्ग सा भी मैंने ये ले लिया, कुछ भी ले लिया, जैसे मैं ऐसे एल के एस ले लिया, मैं इसमें कोई भी स्ट्रिंग सेव कर सकता हूँ। इसका मतलब क्या है कि मैंने कहा कि एल के एस जो है आपका इक्वल है हेलो के, तो इसने क्या सेव कर लिया कि जो बंदे की हेलो कमांड है, मतलब हेलो जो वर्ड है वो एल के एस हो गया। तो इसका फ़ायदा क्या होता है कि अगर सपोज़ ये सेंटेंस बहुत बड़ा होता, सपोज़ ये I am the one more hello डाल दिया, ये सेंटेंस था, तो इतना बड़ा बार बार टाइप करना पड़ेगा अगर कमांड में, तो ये एल के एस हो गया। अब जब भी मुझे यूज़ करना होगा I will use L K S for this one, और जब भी मुझे एल के एस को प्रिंट करना होगा तो just I can write print. दो तरह से आप या तो बैकटी यूज़ कर लो, लेकिन बैकटी यूज़ कर लो, लेकिन Python में कंपलसरी नहीं है बैकटी यूज़ करो। अगर आपने उसको वेरिएबल में सेव कर लिया है, स्ट्रिंग को किसी वेरिएबल में डाल डाल लिया है, आप जस्ट प्रिंट एल के एस कर दो तो उसको प्रिंट कर देगा, that's it. यही चीज़ मैक्स में देख लेते हैं। आज के लिए इतना ही, आप इसमें अलग अलग चीज़ें ट्राई करना। हाँ, बस थोड़ा सा इसको थोड़ा सा एक्सपेंड कर देते हैं। लेकिन अगर ये एल के एस कोई नंबर होता हंड्रेड, और अब मैं इसको प्रिंट करता तो हंड्रेड आएगा। आप सोचेंगे इसमें क्यों हमने कोई इन्वर्टेड कॉमास क्यों यूज़ नहीं किया, because this is an integer. जब नंबर्स की बात होगी, ज़ीरो वन टू की ऐसे कुछ ना बात होगी तो उसमें आप डायरेक्टली टाइप कर सकते हैं, या फिर आप स्ट्रिंग होगा तो इन्वर्टेड कॉमास में, या आप इसके अलावा भी आप डायरेक्ट कमांड भी डाल सकते हैं। अगर मैंने इसको सिंपल भी लिख दिया प्रिंट, प्रिंट करके, और मैंने जस्ट हेलो डाल दिया तो भी ये इसको प्रिंट कर देगा, that's it. इसी तरह अगर मैक्स में बात करें, ये आपके लिए, क्योंकि कुछ लोग मैक्स मैक्स के यूज़र हैं, कुछ माया के यूज़र हैं, तो दोनों के लिए बता दे रहा हूँ। Python में सेम सेम वही फंडा है यहाँ पे भी। मैंने प्रिंट कमांड यूज़ की, मैंने इसको वही हेलो डाल दिया और इसको मैंने करके एंटर कर दिया, so press hello, same thing. अगर मैंने इसी को किसी वेरिएबल के अंदर सेव कर लिया, सपोज़ मैंने वन टू थ्री को बना लिया ए के अंदर, और अब मैंने इसको कहा कि सिर्फ मुझे प्रिंट ए करके दिखाओ, तो ये मुझे प्रिंट ए करके दिखा देगा। Zero one two three four, print A zero one two three four, what did I want to print this. इसने इसको, let me show you ये क्यों हुआ है ऐसा। Let me let me let me ये वन टू थ्री फोर मैं आपको बता देता हूँ ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि मैंने हम एक्सेस स्क्रिप्ट पर आ गया ये यहाँ से, ये एरर भी आप देख लेना कभी आपके साथ होगा तो। तो इसने यहाँ पे मैक्स स्क्रिप्ट यूज़ करना शुरू कर दिया। प्लस मैं भी इसमें coding कर रहा था, मतलब बेसिक डाल रहा था, तो जो एक वेरिएबल पहले से इसके साथ था वो उसको ट्रीट कर रहा है। Let me go to Python once more, और Python में जाने के बाद मैं, क्योंकि Python की आप सिंपल पहचान रखना कि ये तीन एरोज बनेंगे मैक्स के अंदर पहचान करने के लिए। Let me write down one more hello world, and then I press enter, तो उसने हेलो वर्ल्ड प्रेस किया। यानी कि जब तक आपका ये कमांड यहाँ पे ये तीन एरोज़ बने हुए हैं, ये आपकी पहचान है कि आपका काम हो रहा है। अगर मैंने इसको वेरिएबल को जस्ट सपोज ए को टेन डाल दिया, एंटर किया, ये एंटर करने पे जो चीज़ होती है ये Python का अब like print A, suppose print A ten print कर दिया उसने। तो ये आपके तीन एरोज हैं जो Python को मेंटेन करके रखते हैं। तो जब भी आपका ये Python से मैक्स आएगा तो वो न्यूट्रल हो जाएगा, जिसकी वजह से पहला एरर हमारे साथ हुआ था। Same Blender, same Max, same Maya. So just मैंने आपको स्ट्रिंग्स का छोटा सा फंडा बताया है, आप इसको ट्राई करें। इसको मैं नेक्स्ट क्लास में दोबारा से रिवाइज करा दूंगा, लेकिन ये Python की सीरीज स्टार्ट हो गई है आपकी। And thank you guys for joining us. और आपको किसी को कोई भी क्वेरी होगी, you can WhatsApp me on this number और जस्ट ईमेल मी और दिस। ज़रूरी नहीं है कि आपको कोर्स से रिलेटेड ही कुछ होगा कि ये नंबर और ये ईमेल इसलिए कि ये कोर्स का डिस्क्रिप्शन है तो हम कोर्स के बारे में पूछ सकते हैं, कुछ और नहीं। नहीं, if you want to ask anything, help is always free. कोई किसी चीज़ का कोई चार्ज नहीं, आप मुझसे पूछ सकते हैं। You want to get a video और समथिंग, आप कोई टॉपिक कवर करना है, कुछ पूछना है इंडस्ट्री के बारे में, आज की सिचुएशन के बारे में कि गेम इंडस्ट्री कैसे बम्प कर रही है, I will definitely answer you guys. Thank you very much for joining me. Thank you very much. If you like the video, please do subscribe it and thumbs up on my video and please share it. Help me out to grow this channel. Thank you very much guys.